इस प्रोग्राम इस स्पॉंसर्ड बाई मेक माई अडवर्टाइजमेंट विजे हजारे ट्रोफी का फाइनल मुकाबला हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडू के बीच खेला गया इस फाइनल मुकाबले में हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडू को विजेडी नियम के अनुसार 11 रन से हराया और इस टूर्नामेंट की विजेता बनी तो ये नज़र डालते है जैपूर के सवाई मान सिंग स्टेडियम में खेले गया इस फाइनल मुकाबले पर टोस जीत कर हिमाचल प्रदेश ने पहले गयन बाजी करने का फैसला किया बले बाजी करने उतरी तमिलनाडू की शुरुआत खराब रही बाबा अपराजी दो, नरायन जगदिशन नौ, साई किशोर, अठारा और मुरुगन अश्विन साथ रन बना पविलनल लोटे इस तरह तमिलनाडू ने 14.3 ओवरों तक 40 रन पर ही 4 विकेट गवा दिये लेकिन इसके बाद कप्तान दिनेश कार्तिक ने इंदरजीत के साथ मिलकर 27.2 ओवरों में 5 विकेट के लिए रिकॉर्ड 201 रन जोडे दोनों बले बाजों ने हिमाचल के गिन बाजों की जम कर धुनाई की कप्तान दिनेश कार्तिक ने 103 गिंदो पर 8 चौके और 7 चौके और 7 चौके लगा 116 रन की शतकिये पारी खेली वही बाबा इंदरजीत ने 71 गिंदो पर 8 चौके और 1 चौके और 1 चौका जड़ 80 रन बनाए इसके अलावा शारूख खान ने 21 गिंदो पर 3 चौके और 3 चौके लगा 42 रन की पारी खेली वही कप्तान विजय शंकर ने भी 22 रन बनाए इस तरह तमिल्नाडू ने 9.4 उवरो में 10 विकेट पर 314 रन बनाए हिमाचल के लिए सबसे ज़्यादा पंकज जैसवाल ने चार और कप्तान रिशी धवन ने 3 विकेट चटकाए लक्षे का पीछा करने उतरी हिमाचल परदेश ने पहले विकेट के लिए 60 रन जोडे प्रशान चोपरा 21 रन बना बोल्ड हो गये इसके बाद बल्ले बाजी करने आए दिवगी जै रंगी भी बिना खाता खोले पविलियन लोटे चोथे नमबर पर बल्ले बाजी करने आए निखिल भी 18 रन बना आउट हुए लेकिन इसके बाद बल्ले बाजी करने आए अमित कुमार ने शुभम अरोडा के साथ मिल कर टीम को सम्हाला दोनों बल्ले बाजों ने 25 ओवरों में 5 विकेट के लिए 148 रन जोडे अमित कुमार ने 6 चोखों के साथ 74 रन की पारी खेली जबकि दूसरे चोर पर खड़े ओपन शुभम अरोडा ने शांदार शतक जड़ा शुभम ने 131 गिंदों पर 13 चोखे और 16 लगा नौट आउट 136 रन की पारी खेली वाई कप्तान रिशी धवन ने सिर्फ 23 गिंदों पर 5 चोखे और एक छक्का लगा नौट आउट 42 रन बनाएं खराब रोशनी की वज़ा से खेल रोकना पड़ा खेल रोके जाने तक हिमाचल प्रदेश ने 47.3 ओवरों में 4 विकेट पर 299 रन बना लिये थे अमपायर ने मैच में आगे चल रही हिमाचल को विजेडी नियम के अनुसार विजेता घोशित किया इस तरह ये पाइनल मुकाबला हिमाचल प्रदेश ने 111 रन से जीता 136 रन की शानदार पारी खेल अपनी टीम को जीत दिलाने वाले हिमाचल टीम के ओपनर शुभम अरोडा मैन आफ ता मैच बने